आउनीज ट्यूटोरियल ब्रांड एजुकेशनल एंड कम्टीट्यू चैनल की तरफ से सभी को सिच्छक दिवस की हारदिक सुपकामनाएं दिखिए आज का दिवस बहुत ही महत्पूर है यदि सिच्छक ना हो तो कुछ नहीं है सिच्छक ही एक माली की तरह होता है जो सिंचित करता अपने ग्यान से और व्यक्त की जीवन में निखार आता है और उचाई उपर चड़ता है सिच्छक वह होता है जो हमें अच्छर ग्यान कराता है छोटे बड़े का आदर सम्मान करना सिखाता है और गुरु वह है जो हमारे मनुश्य जीवन को सफल कर बनाता है क्योंकि गुरु हमें पूर परमात्मा की पहचान कराता है और उससे मिलने का रास्ता बताता है अच्छा टीचर वो होता है जो ताउम्र सीखता रहता है और अपने छात्रों से सीखने में भी कोई परहेज नहीं दिखाता ये हैं डाक्टर सरुपल्ली राधाकृष्णन इनहीं के जैनती के अउसर पर हम लोग सिख्छक दिवस मनाते हैं इन्होंने सिख्छा के छेत्र में जो अनूठा कारे किया है आज उसी से पूरा देश समाज जो है आगे बढ़ता चला गया है आज हमारे अंदर एक सिख्छा की जो निव है वो इनहीं से मिलती है हैपी टीचर्स डे पर ये कहना गलत नहीं है कि वन बुक वन पेन वन चाइल्ड एंड वन टीचर्स का इन चेंदी वर्ड मिंस एक अध्यापक पुरे बेश्चु को परिवर्तित कर सकता है उसके अंदर ये अनूठी छमता होती है उसकी अपनी एक अनूठी पहचान होती है सिच्छक दिवस पर समस्त सिच्छक गड़ों को हार्दिक सुपकामनाय भारत रत्न महान सिच्छवित वदार्शनिक भारती संस्कित के ज्यानी डाक्टर सरुपल्ली राधाक्रशन जी की जैनती पर उन्हें सत सत नमन। सिच्छक दिवस सिच्छक बच्चों में सिर्फ ग्यानव नैतिक आदर्शों को ही संचारित नहीं करते हैं बलकि उन्हें सामर्थवान बना कर एक सोद्रिण समाज की संरचना वह एक ससक्त राष्ट के निर्माण में महत्पूण योगदान देते हैं जैसे कि भारत्न रत्न डाक्टर स्वरपली राधा किश्रन जी ने किया था आज उन्ही की जयनती पर उन्हें नमन करता हूं अब सभी सिच्छकों को सिच्छक दिवस की सुपकामनाएं देता हूं राष्ट के भविस्य रूपी पौधे को सीचने वाले राष्ट के युवाओं को ससक्त बनाने वाले भविस्य के सिल्बकार हमारे सिच्छकों को नमन आप सभी को सिच्छक दिवस की हार्दिक सुपकामनाएं यदि सिच्छक ना हो तो जीवन मूढ की तरह रह जाएगा अधेरे में रह जाएगा एक सिच्छक ही ग्यान की जोत जलाता है और उस जोत से गाउं समाज ही नहीं देश ही नहीं पूरा बिस्प्रकासित होता है ग्यान जैसा प्रकास और कोई नहीं सिच्छक के ग्यान की तुलना ग्यान के प्रकास की तुलना अगर सूर के प्रकास से की जाए तो कोई इदर बात नहीं है जिस तरह से सूर का प्रकास नहीं समाप्त हो सकता ठीक उसी प्रकार से सिच्छक का ग्यान का प्रकास कभी समाप्त नहीं होता वह दिन बदिन बढ़ता ही जाता है सिच्छक एक जंजीर की कड़ी है और एक लंबी स्रिंखला बंती आगे चली जाती है तो आप सभी को सिच्छक दिवस की हार्दिक सुप कामनाए एक बार फिर से सिच्छक दिवस की बारंबार हार्दिक सुप कामनाए सिच्छा ही जीवन है सिच्छा ही मुल्य है सिच्छा ही सब कुछ है इसी बात के साथ हम अपनी बात को विराम देते हैं धन्यवाद जय हिंद जय भारत